असलम अलेकूम वीवर्स वेलकम टू मैं चैनल मनाहिल टेलर आज की इस वीडियो में हम डुबट्टे पर बहुत ही गुपसा सा डिजाइन बनाने जा रहे हैं आप यहां पर कोई भी डुबट्टा यूज कर सकते हैं जैसे नेट का शिफून का या और गंजा का कोई भी डु इसके सेंटर पे एक निशान लगा दिया है उसके बाद आप जिस तरह से डिजाइन बनाना चाहें इसके उपर बना सकते हैं यानि अगर आफ सीधी सी len डॉ करना चाहें तो सीधी सी लाइन डॉर कर लें या तो फिर आप इस तरह की शेप दे दें जिस तरह की मैं देरही दोनों तरफ और इंके बीच का में जो gap देना है वो तक्वीबन चार से पांच इंच का देना है यह देखें इस तरह से उसके बाद हमने एक एक लाइन इसके साइड पर भी इस तरह से लगा लेनी है जो के हमारे सेंटर की लाइन से थोड़ी सी छोटी होगी इसी शेप में तो यहां पर मैंने सारी लाइन लगा ली है उसके बाद हमने इसी शेप के अकॉर्डिंग जो है वो गोटा स्टिच करना है अगर आप सीधी लाइन ड्रो करेंगे तो आप रिबिन यूज़ कर सकते हैं अदर्वाइस आप इस तरह की कर्व लाइन पर रिबिन यूज़ नहीं कर सकते उसके लिए आपको कोई फॉल्डिंग वाली लेस चाहिए होगी मैं यहाँ पर गोटा यूज़ कर रही हूँ क्योंकि गोटे को हम किसी भी शेप में आराम से मौट सकते हैं तो यह गोटा आपको हर कलर में मार्केट में मिल जाएगा पहले यह सिर्फ golden और silver में होता था अब यह हर कलर में available है अब हम इस लैस को इस तरह से line के उपर रखते हुए इसके उपर slide कर देंगे तो चलते हैं इसकी stitching की तरफ इस तरह से हमने गोटे को यहाँ पर रखना है उपर मैंने जो है वो गोटे का कलर रखा है उसके बाद आपने इसके उपर इस तरह से slide लगानी है शुरू में आपने slide को थोड़ा पका कर लेना है ताके गोटा खुलेना उसके बाद बिल्कुल हलके हातों से ना आपने गोटे को खीचना है ना आपने डोबटे को खीचना है बिल्कुल हलके हातों से आपने इसके पर slide लगाते वे जाना है उसी shape में जिस shape में हमने इसके पर line drop लीती इस तरह से इसके इलावा आपने slide जो है बिल्कुल अराम अराम से लगानी है जिस तरह समय आपको लगा के दिखा रही हूँ क्योंकि इससे ये होगा कि आपकी slide बहुत finishing के साथ लगेगी इसके लावा अगर आपको थोड़ी भी slide लीचे उपर हो गई और आपको इसकी slide खोलनी बड़ी तो net का कपड़ा इतना नाजक होता है कि जल्दी खराव हो जाता है तो दुबारा इसके पर डिजाइन करने का कोई चांस नहीं रहता हमारा डुबटा जो है वो किसी काम का नहीं रहता तो आपने बहुत इत्यास से काम करना है तो यहाँ पर देखे मैंने slide को end किया है यहाँ मैं गोटे को cut कर दूँगी और दागे को भी अराम से निकाल लूँगी तो इस तरह से देखें अब कितनी finishing के साथ यहाँ हमारी line लगी है अब इसी तरह से मैं बाकी की सारी lines लगा लूँगी इस तरह से देखें सारी lines के उपर हमने अच्छे से गोटे को stitch कर लिया है और कितनी finishing के साथ हमारी सारी lines लगी है उसके बाद अब हम इसके लिए flower stitch कर लेंगे तो यहाँ पर जिस net से मैं flower बनाने जा रही हूँ वो net shimmer वाली है हमारी आप जो है वो साधी net के साथ भी इस तरह के flower बना सकते हैं जो market से आपको अराम से मिल जाएगी और इस तरह की भी आपको market से अराम से मिल जाएगी उसके बाद मैंने इसका यह piece कट करके रखा है जिसकी लंबाई जो है मैंने 20 inches ली है और इसकी चोड़ाई जो है हमने 3 या सवा 3 inch लेनी है इस तरह से उसके बाद मैंने सुई में दागा डाल लिया है आपने जिस कलर का flower बनाना है उसी कलर का आपने दागा यूश करना है उसके बाद मैं इसको इस तरह से double fold कर रही हूँ हमने बिल्कुल भराबर कप्ड़ा रखना है इस तरह से fold करके कम ज्यादा हमारा कप्ड़ा ना हो उसके बाद आपने जो है वह उसको नीसे वाली side यानि जो side बंद है वहाँ से आपने जो है उसको इस तरह से stretch करना है ये देखें इस तरह से बिल्कुल नीचे से आपने इसको स्टेच करना है और बिल्कुल बराबर बराबर इस तरह से टांके लगाने हैं आपने ये देखें इस तरह से तो इस तरह से देखें हमने इसके पर पूरी स्लाई लगा ली है उसके बाद दोनों सो को इस तरह से मिलाते हुए हम इसको अच्छे से या पर पका कर लेंगे तो इस तरह से देखें हमारा फ्लावर बनके रेड़ी हो गया है कुछ इस तरह से और कितना खुबसूरत लग रहा है उसके बाद आपने दूसरा स्टेप क्या करना है इस तरह से आपने नेट को यूँ खोल लेना है जो अपन वाली साइट थी वहां से यानि दोनों साइट आपने इस तरह से अलग-अलग कर लेनी है इससे जो हमारे फ्लावर का शेप जो है बहुत ही घुबसूरत आएगा इसी तरह से हमने बाकी के सारे फ्लावर बना लेने है ये देखें हमने सारे फ्लावर से इस तरह से बना के रखे हुएं सारे जितने भी आपको चाहिए होंगे उससे साफ से आप बना लेंगे उसके बाद अब हम लोगों ने इसको डुबटे पे किस तरह से लगाना है जहाँ पर इसके कॉर्णर है वहाँ पर हम इस तरह से रखेंगे सारे फ्लावर्स इस तरह से और अगर आप चाहें तो नीचे की तरफ भी रख सकते हैं इस तरह से इसके बाद आप हमने इसको stitch किस तरह से करना है इस तरह से flower को रखते हुए सुई के साथ इस तरह से टांका लगा लेना है जिससे कि ये अंदर की तरफ दब जाए ये देखें इस तरह से इसके बाद back side से आपने इसको अच्छे से पका कर लेना है अब इसी तरह से मैं बाकी के सारे stitch कर लूँगी उसके बाद मैं इस डुबट्टे का final look आपको दिखाती हूँ तो इस तरह से देखें हमने डुबट्टे के एक पल्लू पे इस तरह से पूरे stitch कर लिए है सेम इसी तरह से आपने दूसरा पल्लू बना लेना है और सेम यही डिजाइन जो है आप फ्रॉक के दामन के उपर या शर्ट के दामन के उपर या आप कोई डिजाइनर कुर्ती इस तरह से रेडी करना चाते हैं तो अपनी कर सकते हैं या बच्चों के ड्रेसे के उपर भी इस तरह के flower stitch करके लगा सकते हैं होप के मेरी आज की वीडियो आप लोग के लिए helpful रही हो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर जरूर कीजेगा अगर आप ये डिजाइन बनाएं तो मेरे साथ इसका फीड़ेक लाजमी इस्टरग्राम पर शेयर कीजेगा इसके लावा अगर आप मेरे जैनल पर न्यू है तो जैनल को सब्स्ट्राइब करना ना बूलना साथ मेरे कर बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताके मेरे न्यू आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे मिलते हैं नेक्स वीडियो में अल्ला हाफिस